आज मैं लेकर आई हूँ Diwali Special bina gas jalaaye एकदम नए और यूनिक तरीके की शानदार शाही मिठाई, जिसको बस आप खाएंगे तो खाते ही रह जाएंगे। तो ये देखिए लग रही है इसको bina gas jalaaye बनाया है, तो बिल्कुल 5 मिनट में bina gas jalaaye झटपट ये आप थोड़े से सामान से बना के रेडी कर पाएंगे और स्वाद ऐसा है कि जुबा से ना उतरे। तो उससे पहले hello Friends, मैं हूँ अश्मी और आपका स्वागत है मेरे चैनल Ashmi's Food में। तो बस इसके लिए एक Dip बनाते हैं। उसके लिए 2 चम्मच मैंने घर की मलाई ले ली है, ताज़ी मलाई ले लिया है। उसमें 1 चम्मच पीसी हुई शक्कर डाल देना है और उसको बढ़िया सा फ्लेवर देने के लिए मैंने 2 चम्मच यहाँ पे Milk Powder के यूज़ करे हैं। तो बस थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दीजिए और 2 चम्मच के लगभग दूध डाल दीजिए। जितना Milk Powder लेंगे ना उतना ही दूध डाल देंगे और बस इसको बढ़िया सा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी सी मलाईदार Dip बन के रेडी है। इसको हम जब बढ़िया सी कोटिंग करेंगे ना desserts में तो उसका अलग ही टेस्ट आएगा। ये देखिए, तो आपको लग रही है थोड़ी पतली है तो आप थोड़ा सा Milk Powder और ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपको 4 ब्रेड चाहिए यहाँ पे, या फिर आपको और ज़्यादा बनाना है तो आप ज़्यादा ब्रेड ले सकते हैं। इसकी सारी एजेस को हम कट करके इस तरीके से निकाल देंगे। जब बच्चों को देंगे, बड़ों को देंगे ना इस तरीके से बना के, तो बच्चे मांग मांग कर खाएंगे, उंगलियां चाटते रह जाएंगे। इतनी ज़्यादा शाही लाजवाब, बाज़ार की सारी मिठाइयों को भी ये फेल कर देती है। इतनी शाही मज़ेदार मलाईदार लगती है। तो बस इसको इस तरीके से काट लीजिए और इसका जो ये किनारे का एजेस काटा है ना, इसको बिल्कुल फेंकेंगे नहीं, इसका भी हम इस रेसिपी में यूज़ करने वाले हैं। तो ये देखिए, इसको भी हम रख लेते हैं और बस हमको एक बेलन लेना है और बेलन की हेल्प से हम इसको बढ़िया सा इसे बहुत ही लाइट हैंड से प्रेस करते हुए इस तरीके से हम रोल कर लेंगे। हल्की सी पतली हो जाएगी ऐसे। ये देखिए, इस तरीके से सारे ब्रेड को मैंने अच्छे से बेल लिया है। अब ये जो Dip तैयार किया था ना, बढ़िया से इसके ऊपर हम अप्लाई कर देंगे। चारों ब्रेड के ऊपर बढ़िया से इसकी कोटिंग करेंगे। तो जब हम इस मिठाई को खाएंगे ना तो इसमें अलग ही फ्लेवर आएगा, मलाईदार, एकदम रबड़ीदार। जो बाज़ार की रबड़ी आप खाते हो ना, बिल्कुल उससे भी ज़्यादा अच्छा इसका टेस्ट आता है। तो इसको आप ज़रूर ट्राई करें, वो भी bina gas jalaaye सिर्फ 5 मिनट में। तो इसको पूरे ब्रेड में अच्छे से अप्लाई कर देते हैं। अब क्या करना है आपको, ये ब्रेड है ना, इसको ऐसे ऐसे रोल करते जाना है गोल गोल इस तरीके से। और ये Dip की वजह से ना ऐसे चिपकी रहेगी, बिल्कुल भी निकलेगी नहीं। ये देखिए, इस तरीके से आपको रोल कर लेना है चारों ब्रेड में। तो चारों ब्रेड में ऐसे ही हम सारे Dip को बहुत अच्छे से कोट करेंगे और इस तरीके से रोल करके रख लेते हैं। और ये देखिए, मैंने ब्रेड को तो अच्छे से रोल करके रख लिया है। अब चलिए इसका बढ़िया सा ऊपर से मलाईदार वाला Dip और दूसरा तैयार करते हैं। उसके लिए मैंने ये जो ब्रेड का लिया था ना चूरा, तो आप इसको थोड़ा सा आप डाल लीजिए, 2 चम्मच के लगभग।
क्योंकि डिप हमें बहुत गाढ़ी नहीं बनानी होती जो हम ऊपर से इसको स्प्रेड करने वाले हैं, तो बिल्कुल भी फेंके नहीं। उसके बाद अगर आपके पास केसर हो तो आप वो डालें। मैंने यहाँ पे फूड कलर का यूज़ किया है, थोड़ा सा दूध में डाल दिया था। और एक चम्मच मैंने यहाँ शक्कर डाला है, दो से तीन मैंने यहाँ पे काजू यूज़ करे हैं। कोई चीज़ आपके पास नहीं है आप स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने दो चम्मच वापस से Milk Powder लिया है और ढाई दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ पे दूध डाल दिया है और इसको बढ़िया सा ग्राइंड कर लेंगे। और ये देखिए एकदम पतला डिप होना चाहिए ताकि ब्रेड के अंदर आप जैसे ही डालोगे ना ये पूरा बिल्कुल से ब्रेड के अंदर एब्जॉर्ब कर लेगा और बढ़िया रसीलेदार लगेंगे खाने में। उसके बाद मैंने इसमें ड्राई फ्रूट डाल दिया है, जैसे पिस्ता, इससे बहुत बढ़िया कलर आता है और देखने में भी बड़ी अच्छी लगती है। तो बस आपको क्या करना है, सारे ब्रेड के ऊपर इसको अच्छे से बढ़िया सा कोट कर देना है, चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड कर देना है। तो जब इस तरीके से आप डालोगे ना और डिप बहुत गाढ़ी रहेगी तो ये अंदर तक जाएगी नहीं, तो ये चीज़ का आप ध्यान रखें। आप इसे थोड़ा पतला भी रखेंगे तो वो चलेगा, लेकिन ये डिप इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है ना कि आप इसको ऐसे ही खा जाओगे। इतनी टेस्टी लगती है डिप, वो भी bina gas jalaaye. कोई भी कढ़ाई में आपको दूध रिड्यूस करने की ज़रूरत नहीं है। और ये देखिए मैंने पूरा डाल दिया है, ऊपर से हम थोड़ा सा लगा देंगे यहाँ पे पिस्ता। बन के रेडी है एकदम मुंह में घुल जाने वाली शाही लाजवाब डेजर्ट्स की रेसिपी। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। आपने देखा है इससे पहले ऐसी रेसिपी कभी नहीं ट्राई की होगी, ये मेरी गारंटी है, आप ज़रूर ट्राई करें और आपको बहुत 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 पसंद आने वाली है। तो ये देखिए इसको आप काटोगे ना ऐसे, इतनी लजीज है, इतने अच्छे से पूरा सिरप अंदर तक जा चुका है कि बहुत ईजिली ये, ये देखिए एक एक आप बाइट खाते जाओगे ना तो खुद को रोक नहीं पाओगे, इतनी ज़्यादा ये यमी बन के रेडी होती है। तो बच्चों को दीजिए, बड़ों को दीजिए। त्यौहार आ गए हैं, त्यौहार में बाज़ार की महंगी महंगी मिठाइयों को छोड़ के घर में ऐसी प्योर और मज़ेदार टेस्टी सी मिठाइयाँ बनाकर अपने त्यौहार को स्पेशल बना सकते हैं। तो जल्दी जाकर ट्राई करें, कमेंट करके बताएं कि आपको कैसी लगी। तब तक के लिए bye, thanks for watching my.